दोस्तो स्वागत करता हूँ आज की एक और नई सांदर जबर जस्त वीडियो के साथ बापिस से दोस्तो आज की इस वीडियो में जोन डियर के एक लेटेस्ट मॉडल गेर प्रो के नाम से जो कमपनी ने लॉंच किया है काफी नए-ने फीचर से भी कमपनी ने इस टेक्टर में डाले हुए हैं इस टेक्टर की आज हम बरीकी से चर्चा करने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से तो दोस्तो जल्द से जल्द वीडियो को लाइक और एक प्यारा सा सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलेगा चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो दोस्तो सबसे पहले दोस्तो इस टेक्टर का आप इंजन देख सकते हैं कमपनी ने कुछ इस तरीके से इस टेक्टर का इंजन डिजाइन किया हुआ है जिसमें आपको सारे फीचर्स इस टेक्टर में मिलने वाले हैं साथी साथ रेडियेटर काफी बड़ा मिलने वाला है ये अरकनियर भी काफी बड़ा मिलने वाला है दोस्तो इस टेक्टर में जो seat आपको मिलने वाली है काफी अच्छी adjustable मिलने वाली है साथी साथ इस टेक्टर में जो आपका platform मिलने वाला है पहले से भी जादा अब इस टेक्टर का platform अपग्रेट करके बढ़ा दिया गया है साथी साथ दोस्तो इस टेक्टर में जो seat मिलने वाली है काफी ज़्यादा अराम दायक इस टेक्टर की seat मिलने वाली है दोस्तो gear box की इस टेक्टर में बात करें तो company पहले इस टेक्टर में 12 forward 3 reverse gear देती थी अब इस टेक्टर में 12 forward 4 reverse gear option मिलने वाला है साथी साथ दोस्तो इस टेक्टर को कंपणी ने fuel efficiency बनाया हुआ है जिसमें कंपणी ने इस टेक्टर में boss company का 3 fuel in line pump भी इस टेक्टर में offer किया हुआ है साथी साथ दोस्तो जो boss company का fuel in line pump होता है काफी long life के लिए जाना जाता है साथी दोस्तो इस टेक्टर में देख सकते हैं पहले आपको PTO HP 49 HP का मिलता था कंपनी ने इस टेक्टर में PTO होस पावर को बढ़ा कर 41 होस पावर का इस टेक्टर में PTO डाल दिया हुआ है जिससे मचगवा बगेरा रोटरी चलाने में जो आनन्द है बहुत बढ़ियां आने वाला है साथी साथ इस टेक्टर में जो फ्रंट एक्सल मिलने वाला है परलिंग स्पेशल मिलने वाला है जिसमें दोस्तो इस टेक्टर को मचगवा में चलाओ या पानी भरे पानी में चलाओ, कोई दिकत नहीं होने वाली है साथी साथ ये टेक्टर 4-wheel drive है, तो दोस्तों कहीं भी दोडाती रहो, इस टेक्टर को फसने वाला नहीं है बैटरी के अपन बात करें, तो एक्साइट कमपनी की 12-volt 88 AMH के साथ में आने वाली बैटरी आपको काफी लाजवाब मिलने वाली है फ्रन्ट में भी वेट का काफी अच्छा ध्यान रखा हुआ है कमपनी में, जिससे ट्राली बगएरा में टेक्टर उठने की समस्य थी, वो खतम कर दी गई है साथ ही साथ दोस्तो इस ट्राली बगएरा करते हैं, एकदम आसानी से होने वाला है, फ्रन्ट एक्सल में कोई दिकत नहीं आने वाली है पावर स्टेरिंग की बात तो सिंगल एक्टिंग हाइड्रोलिक पावर स्टेरिंग मिलने वाली है, जो कि आप सभी को पता ही है, जोन डियर काफी लाजवाब सिंगल एक्टिंग पावर स्टेरिंग बनाता आ रहा है, दूवल दूवल पंप मिलने वाले हैं, जो लगवग 32 MPH का अल्टरनेटर साथी साथ 12 वोल्ट दो कुलोवार तक की सेल्व स्टार्टर मॉर्डर कमपनी ओफर करने वाली है बैटरी की पोजीशन कुछ इस तरीके से और ओल ओवर इस टेक्टर का जो इंजन है कमपनी ने इस तरीके से बनाया हुआ है इसमें डीजल कूलेंट का सिस्टम भी कमपनी ने दिया हुआ है जिससे रिटर्न जो डीजल आता है तंकी में ठंडा आता है जिससे इस टेक्टर का माइलेज भी काफी लाजवाब कमपनी निकाल के देने वाली है इंजन तो आपने देखी लिया कुछ इस तरी के कमपनी ने बनाये हुआ है अब बात करते किस ट्रेक्टर कर रिविव कर रहे हैं तो दोस्तो आज हम रिविव कर रहे हैं जोंडियर की तरफ से आने वाला 50-50D लेटिस्ट गेर प्रो मॉडल जो कि 50 होस पावर का ट्रेक्टर है 1200 RPM में काफी लाजवा पर्फॉमेंस देता है दोस्तो इस टैक्टर में आपको पहले 196Nm की टॉर्क मिलती थी कमपनी ने इसको बढ़ा कर 205Nm की ताकत दे दी है इस टैक्टर में साथी साथ दोस्तों इस टेक्टर में आपको four wheel drive में four tire मिलते हैं जिसमें आपको पहला tire है 9-5-16 का मिलने वाला है साथी साथ पिछले tire की बात करें इसमें आपको 14-9-28 का tire मिलता था कम्पनी ने इसमें को बढ़ा कर 15-9-28 का tire size कर दिया है साथी साथ दोस्तों देख सकते हैं heat को आने न देने के लिए यहाँ पर heat guard लगाया हुआ है साथी साथ steering car वाली छोटी सी लगा दी है जो की काफी लाजवाब काम करने वाली है देख सकते हैं दोस्तों कुछ इस तरीके से steering मिलने वाली है साथी साथ अब lever की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं distributor lever मिल जाता है साथ में DCPC के lever भी मिलने वाले हैं देख सकते हैं दोस्तों और lift को एक net पर set करने के लिए यहाँ पर एक separate lever मिलने वाला है यह दोस्तों distributor valve का lever जो की कुछ इस तरीके से हैं साथी गेर की बात करें तो इस ट्रेक्टर में 1,2,3,4 गेर मिलने वाले हैं जिसमें आपको 12 forward 4 reverse देख सकते हैं ABCD 4 reverse gear option company इस ट्रेक्टर में offer करती है दोस्तों साथी साथ इस ट्रेक्टर में देख सकते हैं आपको PTO का lever भी कुछ इस तरीके का मिलने वाला है जिसमें 540 rpm मिलने वाले हैं साथी साथ 4 wheel drive ट्रेक्टर यह है तो यहाँ पर 4 wheel drive का lever मिलने वाला है दोस्तों यह जो ट्रेक्टर है John Deere का 50-50D सबसे ज़्यादा बेचे जाना वाला ट्रेक्टर है साथी साथ दोस्तों इस ट्रेक्टर में हम पीछे की बात कर लें कुछ इस तरीके से इस टेक्टर का पीछे का हिस्सा नजर आता है जिसमें आपको 1200 kg वाली बहतर छमता वाली lift capacity मिलने वाली है double-double distributor bulb मिलने वाले है साथी साथ इसमें जो axle मिलने वाला है rear axle काफी heavy duty planetary rear drive का मिलने वाला है Company and दोस्तो इस टेक्टर में काफी जवर जस्त काम किया हुआ है PTO की बात करें तो इस टेक्टर में 41 होस पावर का PTO मिलने वाला है जिससे दोस्तो आप मचगुगा बगएरा रोटरी बगएरा बड़े ही आसानी से इस टेक्टर में एकदम अच्छे माईलेज के साथ निकालने वाला है क्योंकि दोस्तो इस टेक्टर में आपको काफी अच्छा माईलेज मिलने वाला है साथ ही साथ दोस्तो इसमें आपको 3 टॉप लिंक के लिंक मिलने वाले है साथ ही साथ दोस्तो इस तरीके से पिछले का हिस्सा है इस टेक्टर का टायर साइज 15,9,28 है जैसा कि मैंने बता है दोस्तो यहाँ पर बड़ा अप्ग्रेड किया गया है कंपनी की तरफ से पहले 14,9,28 का टायर आता था आंगे का है 9,5,20 का टायर तो दोस्तो यह था हमारा जोंडियर की तरफ से आने वाला 50,50 D का फुल रिवीव वीडियो दोस्तो अगर यह आपको वीडियो अच्छा लगो तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मिलती है नेक्स्ट वीडियो